एक्जाम से आची के अपने घर पे लाहर देख सकते हैं काफी ज्यादा चल रही है हेलो दोस्तो सवागत है आप सबका मेरे यूटुब चैनल पर फिर से एक और नए वलोग में तो अभी टाइब हो चुका है लगभग 5 बच चुकी है और आज उठने में मुझे काफी लेट होगी तो चलते हैं अभी सिधा थोड़ा एक्सरसाइज करेंगी तो अभी लगभख पांच बच चुका है आज मुझे उठने भी लेट हो गए क्योंकि रात में लैट नहीं थी और सोने में दिक्कत हो रही थी आप देख सकते हैं कि काफी ज्यादा सफे दिया चुकी है फजर का टाइम तो खतम हो चुका है तो आज फजर की नमाज नहीं करने से हमारा पूरा दिन अच्छा गुजरता है और माइंड फ्रेस्ट रहता है और सेहत भी अच्छी बनती है तो इसलिए हमें सुभा सुभा उठ करके एक्सरसाइज करनी चाहिए और पहनें भी काबिक में लगते हैं तो लग फग 30 या 35 मिनट हम एक्सरसाइज के और इससाइज करते करते सूरज निकल चुका है और बाहर को नजारा देख सकते हैं सुभा सुभा तो अभी हम चलते हैं नहाने के लिए थोड़ा नहा लेते हैं फ्रेश हो जाते हैं क्योंकि सुभा सुभा नहाने से मैं फ्रेश हो जाता है और इसके बाद हमें जाना एक्जाम देने क्योंकि हमारा इंटरनल एक्जाम चल रही लेवंध का अस्कूल में ही त तो मैं अपना ID card और pen और एक copy ये ले लेता हूँ क्योंकि admit card तो हमारे पास है नहीं और admit card मिला भी नहीं है आधा बच्चा को कल मिला है और आधा को मिला भी नहीं मुझे नहीं मिला है पता नहीं ऐसा क्यों admit card या तो पहले दे देना चाहिए था या फिर दे नहीं नहीं चाह मगर क्या कह सकते हैं धनिये हमारे education system को तो चलते हैं लेट नहीं करते हैं तो finally guys हमारे एक्जापोच कहपूरा और ये है हमारा school हादी हासनी senior secondary पलस्कूर और जा रहे हैं आज last paper था मेरा हिंदी का तो आप मैं जा रहा हूँ भर और जैसे कि मैंने बताया था कि admit card नहीं मिला नहीं है यानि कि last dream क्या फाइदा गजब है यार मतला कि जब सारा paper खतम हो गया आज last paper नहीं होगी था तो आज कुछे admit card मिला और ऐसे बहुत सारे बच्चे हैं जिनको यह नहीं पता था कि मेरा क्या subject है आज जब उन लोगों के admit card मिला है तो काफी दुख है सब और ऐसा हो एडमी card पहले मी जाना चाहिए था और इसके एलाव मैं क्या कर सकता हूं तो अभी मैं जा रहा हूं खर लाहर भी बहुत ज्यादा चल रही है तो finally हम exam से आजिके अपने घर पे और लाहर देख सकते हैं काफी ज्यादा चल रही है पूरा मुह जैसे लग रहा है मुर्चा ग एड़ेटर बहुत ज्यादे लर्चर रहे भाई थोड़ेहीं दूर से पैदा लाते आते हलत खराब हो गई और गरम गर्म बहुत ज्यादे लग रहे हाथ मुह धोया हूं अभी और जा रहा हूं खाना खाने खाने के बाद कुछ अच्छा ड्रिंक बनाता हूं पीने के कुछ बनाने के लिए तो हम बना रहे है special summer dream और बनाते है श्रिकन जी तो फाली गाइस है कोचटहती है यार बस इसमें अफिम देगी इस ऐसा क्यु भाइब है कोचटहती है जुचके बैद मुझे जी इसमें सम्सक्राइब कोचटहती है मैंने बना लिया है यह शिकन जी और इस पिएंगे और लहर बहुत ज़ादा है तो अगधि थोड़ा आराम करेंगे लहर में टिकर के और उठेंगे तो शाम से फिर पढ़ाया स्टार्ट करेंगे और अभी लहर में आराम की तो अस्कूल से आने के बाद मैं सो गया था दुपार में और उठा तो देखा साढ़े चार बज चुका है असर का टायम हो चुका था तो असर की नमास पढ़ने के बाद मैं आ चुका हूँ छट पर और अभी सावा पांच हो रहा है शाम के मगर लहर ऐसा चल रहा है जैसे रात में सोने के लिए अच्छा होता है घंडा घंडा लगीगा अब हम बैठ चुके हैं पढ़ने के लिए और जा रहे हैं पढ़ने क्योंकि इस वक्त मैं पढ़ता हूँ अभी जब से मेरा एक्जाम चर रहा है तब से मैं शाम में ही पढ़ता हूँ और दोपाहर में पढ़ने ही पाता हूँ क्योंकि एक्साम से आता हूं तो लाहर की टाइम बहुत ज़्यादा लाहर सलती है और उपर में और ज़्यादा गरम लगता है मेरा रूम उपर है स्टेडी रूम तो उस वक्त मैं सो जाता हूं तो अभी जा रहा हूं पढ़ने और शिक्स कलास का हिस्ट्री है जो मैं पढ़ रहा हूं अभी अन अकेडमी पर और ये आज मिल है मुझे एडमिट कर देख रहें गाइस इसमें हिंदी जो आज लास्ट मेरा पेपर था जो पूरा हो चुका है और आज के दिन मुझे ये मिला है हिस्ट्री पाहने के बाद थोड़ा मैं अज जो हिंदी का पेपर है उसको देखूंगा चेक करूंगा क्या कितना सही बना पाया हूं तो इसमें मुबाइल से पाहना तो इसके बाद पढ़ करके उठने के बाद मैं लगभग 9 बजे तक पढ़ूंगा और उसके बाद खाना खा करके थोड़ा आई पेल देखूंगा और फिर सो जाओंगा तो बस यही पर आज का वलॉब करता हूं क्योंकि आगे का तो इसी मुबाइल से पढ़ना है तो आगे का शूप नहीं कर सकता हूं तो आज का फुल वलॉब मेरा कैसा लगा अगर आपको अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को सबस्क्राइब जरूर करना लाइक करके अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करना तो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए अपना क्याल रखिए टेक क्यार बाई बाई